आपने लेकिन रिश्तों में लोगों को पहचानने की बात की, तो इस पर दो लाइनें मुझे भी याद आई कि पहचानना मुहाल है शोलों की शक्ल को, पहचानना मुहाल है शोलों की शक्ल को, हम आग से तो बच गए पानी से जल गए।
वाह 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 वाह, क्या बात है अंजना जी।
आजकल, आजकल रिश्तों में समझा कैसे जाए कि किधर पानी है किधर आग है। आप जिधर भरोसा कर जाते हैं कई बार वहीं धोखा मिल जाता है, तो कैसे खुद को समेटें?
पहले तो, अ, मुझे खुशी होती है जब, अ, जर्नलिस्ट कविता पढ़ता है। देखिए, कविता जो है ना, वो कवि का ही हक नहीं है। कविता एक दृष्टि है। एक कैमरे में भी कविता हो सकती है। कविता एक दृष्टि है, तो वेंटेज पॉइंट है वो एक, जिस वेंटेज पॉइंट से आप उसे देखते हैं वो कविता है। तो पहले तो it's, it's so, such a privilege and so beautiful to be talking to you. अब करना क्या है भाई, बैठो ना कुछ बात करें, बैठो ना कुछ बात करें। देखिए, मैं I am a poet, so मैं अपनी बात कविता के माध्यम से ही आप तक पहुंचाऊंगा और समझने वाले समझ जाएंगे। और यही एक मुझे लगता है कि आज जो हम मिस कर रहे हैं वो वही चीज़ है कि जो इससे पहले कि मैं खुद को जानूं, लोग मुझे परिभाषित कर देना चाहते हैं। आप इससे पहले कहते हैं ना कि मैं हूं, मैं कह, मैंने लिखा था एक बार, मैं हूं किस सफर में समझने तो दो, नया सच नजर से उतरने तो दो। आप खुद को समझने की कोशिश में लगे रहते हैं और कोई और आपको समझकर आपकी परिभाषा दे देता है, और ये सही नहीं है, क्योंकि we are all work in progress.
बिल्कुल,
हम सब लोग परख रहे हैं, जूझ रहे हैं। Let's have cut some slack for each other, let's try and understand each other and see कि ये व्यक्ति भी तो मेरी तरह ही जूझ रहा है, ये व्यक्ति भी तो सत्य का परिमार्जन कर रहा है, ये व्यक्ति भी तो अपना रास्ता ढूंढ रहा है। तो बैठो ना कुछ बात करें, अंधियारे को मात करें, एक नया कल लाने की चलो हम तुम ही शुरुआत करें।
क्या बात,
जिस दिन हमने किया फैसला साथ साथ ही रहने का, युगों युगों से बहती आई नदिया के संग बहने का। ये भारतीय सिविलाइजेशन के लिए बहुत सत्य है कि जिस दिन हमने किया फैसला साथ साथ ही रहने का, युगों युगों से बहती आई नदिया के संग बहने का, इस धरती की रीति निभाई, उसको ही आधार किया, धागा धागा डोर जोड़ के एक रिश्ता तैयार किया, हक और शक की बहुत कही, अब थोड़े से जज्बात करें, बैठो ना कुछ बात करें। हम पौधा है इस आंगन का, हम पौधा है इस आंगन का, देखो मिट्टी बोल रही।
उधर सुबह भी राग छेड़ती नया सवेरा खोल रही। सबके घाव बड़े गहरे हैं, सबका अपना किस्सा है। सबके घाव बड़े गहरे हैं, सबका अपना किस्सा है। दर्द लिखा है इस धरती पर जिसमें सबका हिस्सा है। दर्द लिखा है इस धरती पर जिसमें सबका हिस्सा है। खोल के मुट्ठी नारों वाली अब हाथों में हाथ करें, बैठो ना कुछ बात करें, अंधियारे को मात करें। अब देखिए, हम बहुत चुभने लगे एक दूसरे को, नुकीले हो गए। ऐसे पैने पैने होकर कैसे हम रह पाएंगे? पैने हो जाते हैं हम, कोहनी चुभ रही हम। ऐसे पैने पैने होकर कैसे हम रह पाएंगे? और नुकीले होकर हम तुम खुद को ही चुभ जाएंगे। ऐसे पैने पैने होकर कैसे हम रह पाएंगे? और नुकीले होकर हम तुम खुद को ही चुभ जाएंगे। माना सरल नहीं है करना, पर करना हमको ही है। उलझे रस्तों को सुलझाकर चलना भी हमको ही है। रातों को इतिहास बनाकर मिलकर चलो प्रभात करें, बैठो ना कुछ बात करें।
मतलब प्रसून जोशी जी ही बोल, जब बोलते हैं कि बैठो ना कुछ बात करें तो कविता झड़ने लगती है आपके मुंह से।